परिचय। क्या तुम सब जानते हो कि हम जो संगठित भोजन ग्रहण करते हैं, उसमें Carbon होता है? Carbon? मगर सर, क्या ये बुरी बात नहीं है? क्योंकि ये तो हमारे भोजन को दूषित कर देता होगा। नहीं रमेश, वास्तव में Carbon रसायनों व कीटनाशकों के साथ कुछ नहीं करता, बल्कि हमारे भोजन को स्वास्थ्यकर बनाता है। यही कारण है कि Carbon हमारे दैनिक जीवन में एक महत्वपूर्ण तत्व है। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। Carbon में सहसंयोजी आबंध को पहचानना। Carbon की सर्वतोमुखी प्रकृति की विवेचना करना। Carbon यौगिकों के रासायनिक गुणधर्मों की व्याख्या करना। महत्वपूर्ण Carbon अवयवों का वर्णन करना। Carbon में आबंधन, सहसंयोजी आबंध। Carbon एक रासायनिक तत्व है, जिसका रासायनिक प्रतीक सी तथा परमाणु संख्या छह है। आवर्ती सारणी में समूह चौदह का सदस्य होने के नाते यह एक अधातु है, जिसमें सहसंयोजी रासायनिक आबंध बनाने के लिए चार इलेक्ट्रॉन उपलब्ध होते हैं। दो Carbon परमाणुओं के मध्य Carbon Carbon आबंध सहसंयोजी आबंध होता है। सर्वाधिक प्रचलित रूप एकल आबंध है। एक ऐसा आबंध जो दो इलेक्ट्रॉनों से बनता है, यानी दोनों परमाणुओं में से एक एक। Carbon में अपने स्वयं के परमाणुओं से लंबी श्रृंखला बनने के लिए विशिष्ट गुणधर्म पाए जाते हैं। ये गुणधर्म श्रृंखलन कहलाते हैं। Carbon के अपरूप ग्रेफाइट, हीरा तथा अनियमित रूप Carbon है। Carbon की सर्वतोमुखी प्रकृति। संगठित यौगिक Carbon, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तथा कुछ अन्य तत्वों से बनते हैं। Carbon के परमाणु की सर्वतोमुखी प्रकृति तथा आबंध विन्यास जो कि अन्य परमाणुओं के साथ होता है, संगठित यौगिकों के गठन को समर्थ बनाता है। चतुसंयोजकता। Carbon प्राकृतिक चतुसंयोजी होता है। यह एक, दो, तीन या चार Carbon परमाणुओं अथवा अन्य तत्वों के परमाणुओं या परमाणु समूहों के साथ मिलकर सहसंयोजी आबंध बनाता है।
मज़बूत Carbon Carbon सहसंयोजी आबंध। स्थिर यौगिकों का निर्माण करके Carbon परमाणु एक मज़बूत आबंध बनते हैं। Carbon के परमाणु अन्य परमाणुओं के साथ मिलकर भी स्थिर आबंध बन सकते हैं। Carbon Carbon बहु आबंध। Carbon परमाणु चूँकि आकार में अत्यंत छोटा होता है, इसलिए यह बहु आबंध भी बना सकता है। द्वि व त्रि आबंध भी बनाए जा सकते हैं, और वो भी न केवल Carbon के साथ, बल्कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन आदि अन्य तत्वों के परमाणुओं के साथ भी। ये बहु आबंध Carbon यौगिकों में विविधता लाते हैं। संतृप्त एवं असंतृप्त Carbon यौगिक। Carbon अनेक यौगिक बनाता है। इसके दो मुख्य प्रकार हैं, संतृप्त यौगिक एवं असंतृप्त यौगिक। संतृप्त यौगिक, जहाँ संलग्न Carbon परमाणुओं में एकल सहसंयोजी आबंध होता है, वहाँ Carbon व हाइड्रोजन के यौगिक संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनने का कारण यह है कि Carbon के सभी चार आबंधों का पूर्ण रूप से इस्तेमाल हो जाता है तथा अतिरिक्त हाइड्रोजन व अन्य परमाणु इससे संलग्न नहीं किए जा सकते। इन्हें एल्केन कहते हैं। असंतृप्त यौगिक। Carbon व हाइड्रोजन के वे यौगिक जिनमें Carbon परमाणुओं के मध्य द्वि या त्रि आबंध होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। ये तब बनते हैं जब Carbon के सभी आबंधों का हाइड्रोजन परमाणुओं द्वारा पूर्ण रूप से इस्तेमाल नहीं किया जाए तथा अतिरिक्त आबंध इनमें संलग्न किए जा सकते हों। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के द्विसहसंयोजी आबंध को एल्कीन कहते हैं। त्रि आबंध वाले असंतृप्त हाइड्रोकार्बन एल्काइन कहलाते हैं।
श्रृंखलाएँ, शाखाएँ एवं वलय। Carbon परमाणुओं वाले अनेक यौगिक परस्पर जुड़े होते हैं। Carbon परमाणुओं की श्रृंखलाएँ निम्नलिखित हैं। श्रृंखलाएँ, शाखाएँ एवं वलय। श्रृंखलाएँ Carbon यौगिकों की चतुसंयोजकता तथा श्रृंखलन विभिन्न श्रृंखला लंबाइयों व ढांचों के साथ परमाणुओं की स्थिर श्रृंखलाएँ बनने देती हैं। शाखाएँ। जब Carbon परमाणु तीन से अधिक हों तो Carbon यौगिकों को शाखित किया जा सकता है। शाखित श्रृंखलाएँ पेरेंट एल्केन को एक अलग तरह का ढांचा प्रदान करती हैं। वलय। Carbon वलय Carbon के परमाणुओं के वलय होते हैं। वलय बनाने के लिए पाँच व छह कार्बनों की आवश्यकता होती है। तीन व चार के वलय भी संभव हैं। तथापि उनमें खिंचाव अधिक होता है और वे अस्थायी होते हैं। Carbon एक छद्मवेशी मित्र। Carbon एक मैत्रीपूर्ण तत्व है। यह केवल हाइड्रोजन के ही साथ नहीं, बल्कि हैलोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फ़र आदि अन्य तत्वों के साथ भी आबंध बनाता है। इनके यौगिक भी उसी प्रकार बनते हैं जैसे कि हाइड्रोजन के साथ। तथापि हाइड्रोजन के स्थान पर अन्य तत्वों का प्रयोग होता है और हाइड्रोजन को विस्थापित करने वाला तत्व विषम परमाणु कहलाता है। एक प्राकार्यात्मक समूह बनता है जो कि Carbon श्रृंखला की लंबाई एवं प्रकृति पर ध्यान दिए बिना यौगिक को विशिष्ट गुणधर्म प्रदान करता है। समजातीय श्रेणी। समान प्रकार्यात्मक समूह वाले संबंधित रासायनिक यौगिकों की श्रेणी को समजातीय श्रेणी कहा जाता है। ये परमाणुओं के एक निश्चित समूह के रूप में भिन्न सूत्र वाले होते हैं। ऐसी श्रेणियों में बाद वाले सदस्य समजातीय कहलाते हैं। समजातीय श्रेणी में यद्यपि सामान्य सूत्र वही रहता है, किंतु श्रृंखला के विशिष्ट सदस्यों के ढांचे एवं गुणधर्म भिन्न हो सकते हैं। तथापि क्रियाशीलता आमतौर पर वही रहती है। किसी समजातीय श्रेणी में भौतिक गुणधर्मों में क्रमबद्धता देखी जा सकती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आणविक द्रव्यमान के बढ़ने के साथ यौगिक के क्वथनांक एवं गलनांक में वृद्धि होती है।
Carbon यौगिकों की नाम पद्धति। किसी Carbon यौगिक को विधिवत कोई नाम दिए जाने की विधि को नाम पद्धति कहते हैं। अधिकांश Carbon यौगिकों के नाम दो प्रकार के होते हैं। नगण्य नाम। Carbon यौगिकों के साधारणतः प्रयोग में आने वाले नाम नगण्य नाम कहलाते हैं। ये आमतौर पर यौगिक के स्रोत पर आधारित होते हैं। तथापि इस प्रकार से नामकरण किया जाना संदिग्ध व दोहराव वाला होता है। आईयूपीएसी नाम। Carbon यौगिकों का नामकरण अब अत्यंत योजनाबद्ध रूप से किए जाने की आवश्यकता है। अंतर्राष्ट्रीय शुद्ध एवं व्यवहारिक रासायनिकी संघ ने Carbon आधारित यौगिकों का वैज्ञानिक नामकरण करने के लिए एक विधि निर्धारित की है। इन नामों को सारे विश्व में मान्यता प्राप्त है और इन्हें आईयूपीएसी नाम कहते हैं। Carbon यौगिकों के रासायनिक गुणधर्म। Carbon एक अति अभिक्रियाशील तत्व है। मुख्य रासायनिक गुणधर्म इस प्रकार हैं। दहन। किसी पदार्थ का जलना दहन कहलाता है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो अत्यधिक ऊष्मा उत्पन्न करती है। जब Carbon एवं उसके यौगिक जलते हैं तो ऊष्मीय ऊर्जा, Carbon डाइऑक्साइड और जल उत्पन्न होते हैं। ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें दहन के पश्चात Carbon यौगिक सरलतापूर्वक ऑक्सीकृत होते हैं। ऑक्सीकरण पूर्ण होने पर कुछ ऐसी प्रक्रियाएँ भी हैं जिनमें एल्कोहल के माध्यम से कार्बोक्सिलिक अम्ल उत्पन्न होते हैं। संकलन अभिक्रिया। उत्प्रेरकों की उपस्थिति में असंतृप्त हाइड्रोकार्बनों में हाइड्रोजन मिलाई जाती है और इससे संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनते हैं। ये उत्प्रेरक ऐसे पदार्थ होते हैं जिनके कारण अभिक्रिया भिन्न दर से आगे बढ़ती है और ये अभिक्रिया को प्रभावित नहीं करते हैं। प्रतिस्थापन अभिक्रिया। अधिकांश अभिकर्मक संतृप्त हाइड्रोकार्बनों से अभिक्रिया उत्पन्न नहीं कर सकते हैं, इसलिए ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन निष्क्रिय होते हैं। तथापि सूर्य के प्रकाश में क्लोरीन का हाइड्रोकार्बनों में संकलन होता है। चूँकि क्लोरीन एक एक करके हाइड्रोजन के परमाणुओं का प्रतिस्थापन करती है, इसे प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं।
एथेनॉल एवं एथेनाइक अम्ल। एथेनॉल। एथेनॉल को आमतौर से अल्कोहल के नाम से जाना जाता है और यह कक्ष के तापमान पर तरल होता है। यह सभी अल्कोहलीय पेय पदार्थों का सक्रिय अवयव होता है। यह एक अच्छा विलायक है और इसलिए इसका दवाओं में प्रयोग किया जाता है। तनु एथेनॉल की थोड़ी सी मात्रा भी लेने पर नशा हो जाता है, किंतु शुद्ध एथेनॉल की थोड़ी सी मात्रा भी मृत्यु का कारण बन सकती है। एथेनाइक अम्ल। एथेनाइक अम्ल को आमतौर पर एसिटिक अम्ल कहा जाता है। यह कार्बोक्सिलिक अम्ल समूह का ही एक भाग है। जब एसिटिक अम्ल का पाँच से आठ प्रतिशत विलयन जल में मिलाया जाता है तो यह सिरका नामक पदार्थ बनाता है। शुद्ध एथेनाइक अम्ल का गलनांक 290 के है। इस गुणधर्म के कारण यह शीत ऋतु में जम जाता है और इसीलिए इसे हिमानी एसिटिक अम्ल भी कहा जाता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल एक विशेष अम्लीयता का गुण लिए होते हैं। तथापि चूँकि कार्बोक्सिलिक अम्ल आयनीय नहीं होते, इसलिए वे दुर्बल अम्ल होते हैं। साबुन तथा अपमार्जक। हमारे दैनिक जीवन में साबुन तथा अपमार्जक कपड़े धोने, हाथ धोने, बर्तन साफ़ करने आदि के काम आते हैं। साबुन सोडियम तथा पोटेशियम लवणों से बनता है, जिनमें कार्बोक्सिलिक अम्लों की लंबी श्रृंखला होती है। साबुन के अणु मिसेली नामक संरचना बनाते हैं। मिसेली तब बनती है जब भिन्न भिन्न प्रकार के अणुओं वाले साबुनों तथा अपमार्जकों को जल में मिलाया जाता है। इन अणुओं का एक मज़बूत जलरागी सिरा होता है तथा एक जल विरागी हाइड्रोकार्बन पूंछ होती है। जब आप इस अणु को जल में मिलाते हैं तो अणुओं की जल विरागी पूंछें एक गेंद के केंद्र में जमा हो जाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वे जल विरागी होती हैं। अणुओं का जलरागी सिरा मिसेल के बाहर जल के अणुओं के साथ अभिक्रिया करता है। क्या आप जानते हैं? कृत्रिम रूप से तैयार हाइड्रोकार्बन ट्रांस कहलाते हैं। ट्रांस यौगिकों को उचित रूप से तोड़ने के लिए हमारे शरीर में एंजाइम कम होते हैं। इसी कारण वसा खतरनाक तथा अस्वास्थ्यकर होती है, क्योंकि वो बढ़ती रहती है।
द्रव्यमान की दृष्टि से हाइड्रोजन, हीलियम तथा ऑक्सीजन के बाद Carbon संसार में चौथा प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला रासायनिक तत्व है। सूर्य, तारों एवं पुच्छल तारों तथा अधिकांश उपग्रहों के वातावरणों में यह प्रचुर मात्रा में मौजूद है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। Carbon चार इलेक्ट्रॉनों वाला अधात्विक पदार्थ है और सहसंयोजी आबंध बनाने में सहायता करता है। Carbon की बहुमुखी प्रकृति को चतुर सहसंयोजकता, प्रबल Carbon Carbon सहसंयोजी आबंध तथा Carbon Carbon बहुल आबंध के साथ संक्षेपित किया जा सकता है। Carbon परमाणुओं की श्रृंखलाएँ हैं, रेखीय श्रृंखला, शाखित श्रृंखला तथा चक्रीय वलय। Carbon एक मैत्रीपूर्ण तत्व है, जो कि अन्य तत्वों के साथ आबंध बनाता है। समजातीय श्रेणी संबंधित रासायनिक यौगिकों की एक ऐसी श्रेणी है, जिसके एक समान प्रकार्यात्मक समूह होते हैं। किसी Carbon यौगिक को कोई सटीक नाम दिए जाने की प्रक्रिया को नाम पद्धति कहते हैं। Carbon के रासायनिक गुणधर्म हैं दहन, ऑक्सीकरण, संकलन अभिक्रिया तथा प्रतिस्थापन अभिक्रिया।